बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्ताईन। आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे Moment of inertia को। Moment of inertia को डिस्कस करने से पहले मैं आपको चैप्टर नंबर थ्री का एक कॉन्सेप्ट बताता चलूँ, जो कि था inertia. न्यूटन के लॉज में हमने inertia की बात की थी कि inertia हर पार्टिकल की एक इनहेरेंट प्रॉपर्टी है। इनहेरेंट का मतलब होता है वरासती या कुदरती तौर पर, यानी हर पार्टिकल के पास कुदरती तौर पर एक ख़ासियत मौजूद होती है, उसको हम inertia कहते हैं। और इस प्रॉपर्टी की वजह से पार्टिकल क्या करता है, हमने पढ़ा था कि अगर एक पार्टिकल जो है वो रेस्ट की कंडीशन में है, यानी रुका हुआ है, और हम उस ऑब्जेक्ट को linear motion में लाना चाहते हैं कि वो स्ट्रेट लाइन के अलोंग मूव करे, तो रेस्ट से linear motion में लाने के लिए हम पार्टिकल पर फोर्स लगाते थे। और इसी तरह अगर एक पार्टिकल पहले से मूव कर रहा है, हम उसे रोकना चाहते हैं, यानी रेस्ट में लाना चाहते हैं, या हम उसकी वेलोसिटी को चेंज करना चाहते हैं, तो रेस्ट से linear motion में लाने के लिए पार्टिकल को, या linear motion से रेस्ट में लाने के लिए, या फिर मोशन के दौरान उसकी वेलोसिटी को चेंज करने के लिए हमने डिस्कस किया था न्यूटन के लॉज में कि हम पार्टिकल पर एक अनबैलेंस फोर्स लगाते हैं। और वहाँ हमने ये पढ़ा था कि लगाई जाने वाली फोर्स को वो पार्टिकल जो है जिसमें हम चेंज लाना चाह रहे हैं, वो पार्टिकल इस फोर्स को अपोज़ करता है। और हमने उस प्रॉपर्टी को जिस वजह से पार्टिकल इस फोर्स को अपोज़ करता था, उस प्रॉपर्टी को हमने inertia का नाम दिया था। लिहाजा हम कह सकते हैं कि inertia जो है वो अपोज़ करता है किस चीज़ को, change in state of linear motion, यानी कि inertia ये चाहता है कि पार्टिकल के लीनियर एक्सेलरेशन में कोई भी चेंजिंग ना आए। अगर पार्टिकल रेस्ट में हुआ तो उसका लीनियर एक्सेलरेशन ज़ीरो होगा, और पार्टिकल यही चाहेगा कि पार्टिकल जो है वो रेस्ट में ही रहे, और रेस्ट में रहने के लिए फोर्स को उसकी जो प्रॉपर्टी अपोज करेगी उसे हमने inertia कहा था। Inertia को बेटा हम linear inertia भी बोलते हैं, वो इसलिए कि ये लीनियर फोर्स को अपोज करता है। और हमने ये पढ़ा था कि हर पार्टिकल का inertia जो है वो उस पार्टिकल के mass पर डिपेंड करता है। जिस पार्टिकल का mass ज़्यादा है वो फोर्स को ज़्यादा अपोज कर सकता है, और जिस पार्टिकल का mass कम है वो फोर्स को कम अपोज करेगा। तो ये हमारे पास था inertia का कॉन्सेप्ट।
इसी तरह का कॉन्सेप्ट जो है वो बेटा हम एंगुलर मोशन यानी सर्कुलर मोशन में पढ़ते हैं और उसे हम कहते हैं Moment of inertia. तो अगर कोई पार्टिकल रेस्ट में है, हम उसे एंगुलर मोशन में लाना चाहते हैं, या एक पार्टिकल पहले से रोटेट कर रहा है, हम उसे रोकना चाहते हैं या उसकी एंगुलर वेलोसिटी को चेंज करना चाहते हैं, तो पार्टिकल को रेस्ट से एंगुलर मोशन में लाने के लिए या एंगुलर मोशन से रेस्ट में लाने के लिए मैंने आपको चैप्टर नंबर टू में एक कॉन्सेप्ट पर पढ़ाया था टॉर्क का, कि जब भी पार्टिकल को रेस्ट से एंगुलर मोशन में लाना है तो हमें उस पार्टिकल पर टॉर्क लगाना पड़ेगा। और अगर एक पार्टिकल पहले से रोटेट कर रहा है, हमने उसकी एंगुलर वेलोसिटी को चेंज करना है या उसको रेस्ट में लेके आना है तो फिर भी हमें टॉर्क लगाना पड़ेगा। तो बेटा पार्टिकल की वो वाली प्रॉपर्टी जो कि एंगुलर फोर्स को यानी कि टॉर्क को अपोज करती है, याद करें मैंने आपको बताया था टॉर्क को हम एंगुलर फोर्स भी बोलते हैं। तो पार्टिकल की वो प्रॉपर्टी जो एंगुलर फोर्स यानी टॉर्क को अपोज करती है उसे हम Moment of inertia बोलते हैं। तो इसे भी हम क्या कहेंगे, the inherent property of a particle that oppose any change in state of angular motion, कि पार्टिकल की वो वाली प्रॉपर्टी जो उसकी एंगुलर मोशन की जो भी स्टेट है, यानी जितने एंगुलर एक्सेलरेशन के साथ वो रोटेट कर रहा है या उसका एंगुलर एक्सेलरेशन ज़ीरो है, तो Moment of inertia ये चाहेगा कि उस पार्टिकल के एंगुलर एक्सेलरेशन में कोई भी चेंज ना आए। तो जैसे inertia पार्टिकल की इनहेरेंट प्रॉपर्टी है, ऐसे ही Moment of inertia भी पार्टिकल की इनहेरेंट प्रॉपर्टी है। Moment of inertia जो है वो एंगुलर फोर्स यानी टॉर्क को अपोज करता है, इसलिए हम इसे एंगुलर inertia बोलते हैं। यानी inertia अपोज करता था लीनियर फोर्स को तो हमने उसे linear inertia बोला। Moment of inertia जो है वो अपोज करता है एंगुलर फोर्स यानी टॉर्क को, तो इसे हम एंगुलर inertia या rotational inertia बोल सकते हैं। अब हम Moment of inertia का रिलेशन ड्राइव करते हैं और ये डिस्कस करते हैं कि Moment of inertia किन फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। तो अब हम डिस्कस करेंगे Moment of inertia and Newton second law in angular motion, के सर्कुलर मोशन में न्यूटन सेकंड लॉ को हम किस तरह से लिखते हैं। ये तो linear motion में था, लीनियर फोर्स, mass यानी linear inertia and linear acceleration. अब हम न्यूटन सेकंड लॉ को एंगुलर मोशन की टर्म्स में ड्राइव करेंगे। तो उसके लिए फ़र्ज़ करें हमारे पास ये एक ऑब्जेक्ट है जिसका mass m है और हमने इस ऑब्जेक्ट को एक रॉड के साथ अटैच कर रखा है और इस रॉड की जो लेंथ है उसे हम आर से रिप्रेजेंट कर लेते हैं। अब हम क्या करते हैं, हम इस पार्टिकल पर यहाँ से एक फोर्स लगा देते हैं और ये फोर्स हम ऐसे लगाते हैं कि ये फोर्स इस रॉड के परपेंडिकुलर हो। तो जब हम इस पार्टिकल पर ये वाली फोर्स लगाएंगे परपेंडिकुलर टू रॉड, तो आपको पता है जब भी पार्टिकल पर फोर्स लगती है तो उस पार्टिकल में एक्सेलरेशन प्रोड्यूस हो जाता है। तो हम फोर्स लगाएंगे परपेंडिकुलर टू रॉड तो उस पार्टिकल में एक्सेलरेशन जो है वो प्रोड्यूस हो जाएगा। तो एक्सेलरेशन के लिए हमारे पास रिलेशन आ जाएगा F is equal to M A। इसको हम क्या लेते हैं इक्वेशन वन। यहाँ ए वो एक्सेलरेशन है जो इस पार्टिकल में इस फोर्स की वजह से आएगा। अब अगर हम ये फोर्स ऐसे लगाएं कि ये इस आर के परपेंडिकुलर हो, तो आपको पता है अगर फोर्स परपेंडिकुलर डिस्टेंस के साथ आ जाए तो वहाँ से टॉर्क बन जाता है और टॉर्क जो है वो पार्टिकल को रोटेट करवा देता है। तो हम ये कह सकते हैं कि ये फोर्स जो है ये उस पार्टिकल को जिसका mass m है उसको रोटेट करवा देगी अबाउट पॉइंट ओ। ये वाला पॉइंट जो है ये हमारे पास पॉइंट ओ है, इसको आप सेंटर ऑफ सर्कल कह लें या पीवट पॉइंट कह लें। तो ये पार्टिकल जो है ये इस सर्कल में रोटेट करना शुरू कर देगा। अब जब पार्टिकल रोटेट करेगा तो उसमें एंगुलर एक्सेलरेशन आएगा अल्फ़ा, और हमने लीनियर एक्सेलरेशन और एंगुलर एक्सेलरेशन का ये रिलेशन पढ़ा था a is equal to R alpha. तो अगर मैं ये a की वैल्यू एक्सेलरेशन जो है वो यहाँ इक्वेशन वन में ला के पुट कर दूँ तो हमारे पास ये रिलेशन आ जाएगा। फोर्स वैसे ही आ जाएगी, mass भी पार्टिकल का वैसे ही आ जाएगा और ए लीनियर एक्सेलरेशन की जगह हम आर अल्फ़ा पुट कर सकते हैं। तो यहाँ ए की जगह आर अल्फ़ा आ गया तो हमारे पास ये रिलेशन बन जाएगा F is equal to M R alpha. यहाँ आर क्या है, आर आप रॉड की लेंथ कह लें या सर्कल का रेडियस कह लें या आप परपेंडिकुलर डिस्टेंस कह लें between force and this pivot point. तो टॉर्क हमारे पास होता है मोमेंट आर्म इनटू फोर्स। तो चूंकि ये आर परपेंडिकुलर डिस्टेंस है यानी इसका फोर्स के साथ 90 का एंगल है, तो आपको मैंने बताया है कि परपेंडिकुलर डिस्टेंस को हम मोमेंट आर्म बोलते हैं। तो अगर हम यहाँ पर टॉर्क पता करना चाहते हैं कि पार्टिकल पर टॉर्क कितना लग रहा है, तो वो टॉर्क इक्वल होगा मोमेंट आर्म हमारे पास आर आ जाएगा और फोर्स की जगह हम ये पुट कर देंगे जो हमारे पास है एम आर अल्फ़ा।
यहाँ से ये m ऐसे ही रह जाएगा, r और r जो हैं वो स्क्वायर हो जाएंगे, तो हमारे पास यही रिलेशन क्या बन जाएगा, यही रिलेशन हमारे पास आ जाएगा m आर स्क्वायर और ये अल्फ़ा आ जाएगा, और यहाँ हमारे पास होगा टॉर्क। तो ये हमारे पास एंगुलर एक्सेलरेशन है, ये हमारे पास पार्टिकल का mass है, और ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है फ्रॉम पीवट पॉइंट या रॉड की लेंथ या सर्कल का रेडियस। तो यहाँ हमारे पास ये जो क्वांटिटी आई है एम आर स्क्वायर, इसको हम moment of inertia बोलते हैं। तो moment of inertia एक तो पार्टिकल के mass पर डिपेंड करता है और दूसरा परपेंडिकुलर डिस्टेंस आर पर डिपेंड करता है। तो ज़रा इस इक्वेशन को आप इस इक्वेशन के साथ कंपेयर कर लें। ये फोर्स है, linear motion में फोर्स, एंगुलर motion में टॉर्क, linear motion में लीनियर एक्सेलरेशन, एंगुलर motion में एंगुलर एक्सेलरेशन। तो ये m हमारे पास क्या है, m अभी आपको बताया mass होता है और इसको हम linear inertia बोलते हैं। तो अगर ये linear inertia है तो यहाँ m की जगह एम आर स्क्वायर आ गया है, तो एम आर स्क्वायर हमारे पास पार्टिकल का inertia ही होगा, लेकिन चूंकि पार्टिकल rotational motion में है तो हम इस inertia को rotational inertia या फिर moment of inertia बोलेंगे। तो moment of inertia को हम मैथमेटिकली भी डिफाइन कर सकते हैं, the product of mass of particle and square of perpendicular distance from pivot point is called moment of inertia of that particle. तो moment of inertia ये रिलेशन बता रहा है कि mass और परपेंडिकुलर डिस्टेंस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। Moment of inertia सिर्फ mass और आर पर डिपेंड नहीं करता, ये mass डिस्ट्रीब्यूशन पर भी डिपेंड करता है। इस बात को हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ से हम यूनिट निकाल लेते हैं। Mass का यूनिट हमारे पास आ जाएगा केजी और आर हमारे पास लेंथ है, लेंथ का यूनिट हमारे पास होता है मीटर, तो उसका ऊपर आ जाएगा स्क्वायर। तो kilogram metre square moment of inertia का यूनिट है। बात करें डायमेंशन की, तो mass की डायमेंशन कैपिटल एम, लेंथ की डायमेंशन कैपिटल एल और ये पावर टू यहाँ पे आ जाएगी, तो M L square moment of inertia की डायमेंशन होगी। लास्ट पे एक इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है जो कि है significance of moment of inertia. Paper में शॉर्ट क्वेश्चन आता है कि moment of inertia की significance क्या है। तो इसके लिए हम इस रिलेशन को torque is equal to M R square I है, तो हम इसे torque is equal to I alpha लिख सकते हैं। हम torque is equal to I alpha को कंपेयर करेंगे न्यूटन सेकंड लॉ के साथ। तो ये हमारे पास जो है ये न्यूटन सेकंड लॉ है in terms of angular motion, और ये हमारे पास न्यूटन सेकंड लॉ है in terms of linear motion. तो इन दोनों रिलेशन को कंपेयर कर लें तो जो काम linear motion में फोर्स करती है वही काम एंगुलर मोशन में टॉर्क करता है। जो काम linear motion में लीनियर एक्सेलरेशन यानी ए का है वही काम एंगुलर मोशन में एंगुलर एक्सेलरेशन यानी अल्फ़ा का है। लिहाजा जो काम linear motion में mass यानी लीनियर inertia का होगा वही रोल आई यानी moment of inertia यानी angularinertia या rotational inertia angular motion में प्ले करेगा। तो जो काम linear motion में inertia का है वही काम एंगुलर मोशन में inertia का, moment of inertia का है। तो ये एक इम्पोर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है जो मैंने आपको अभी बताया। तो आप इसको, ये दो इक्वेशंस को कंपेयर करके पेपर में एक्सप्लेन कर सकते हैं। ये था हमारा topic moment of inertia. Next lecture में हम moment of inertia of rigid body की बात करेंगे और हम ये सीखेंगे कि moment of inertia mass distribution पे किस तरह से डिपेंड करता है।